जारखंड मंत्राले में कैबिनेट की बैठक समाप होने के बाद मुख्यमंत्री आवास में यूपिय विधायक दल की बैठक भी होगी। यह बैठक कई मायनों में एहम होगी क्योंकि कल विधान सभा का विशेश सत्र आयूजित किया गया है। विशेश सत्र के ठीक एक बिन पहले कैबिनेट की बैठक और यूपिय घटक दल की बैठक काई मायनों में एहम है। विशेश सत्र को लेकर ही इस विधायक दल की बैठक का आयुजिन किया गया है। बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री हिमंत सुरेन करेंगे। आज की दोनों बैठक में 1932 के खतियान को विधेक और अंतिन रूप देने तैयारी की जाएगी इधर कैबिनेट की बैठक में करीब एक दर्जन से अधिक प्रस्तावों पर मुहर लगेगी बता दे के 1932 आधारित खतियान के प्रस्ताव को 14 सितंबर को कैबिनेट में स्विक्रिती मिली थी UPA विधायक दल की बैठक में कांवेस विधायक दल के निता आलमगीर आलम और प्रदेश अर्ध्यक्ष राजेश ठाकुर भी शामिल होंगे बैठक में सभी विधायकों को उपस्थित होने का निर्देश दिया गया है चुकि कल होने वाले विशेश सत्र में सरकार 1932 के खतियान पर आरित स्थानिय नीती और OBC ACSDR अरक्षन विधे पेश करने वाली है तो इसे लेकर थोसर नीती पर चर्चा होगी विधायकों को खास निर्देश दिये जाएंगे अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले